नमस्कार, वी टीवी ना चक्रवी कारेकर मां आपनू हारदीक स्वागत छे, हुँछ हुँ देविशी बारण, आजे चक्रवी मां आपनी साथे शे ओमजी माथूर, ओमजी माथूर छे ए भाजपना महत्वना व्यक्ति के वाई छे, ट्रबल शूटर पन के वाई छे गुज आपके उपर ज्यादा विश्वास है, हम लगबग 40 वरसों से सारजनिक जीवन में काम करें। कर रहे हैं और गुजरात ही नहीं, मैं गुजरात से पहले 2001 में मद्यपरदेश का परभारी बनके गया, उसके बाद गुजरात भी आया, फिर महराष्ट भी गया बीच में, फिर उत्रपरदेश भी रहा, राजस्तान में लगातार 14 वरसों तक, पहली बार 90 में हम लोगों हमने मिली-जुली सरकार बनाई, और बराणवे में जब पांच सरकार भंकी, और तराणवे में जब चुना हुए दुबारा तो सिरफ राजस्तान रिपीट हुआ था, इसलिए यह देखे कुल मिला करके हमारी पार्टी कार्यकर्दा आजारीत पार्टी, और इसलिए हमारा मुख्य उद्दे से आदरनी नरेंदर मोदी जी का और हमारे राष्टी अद्द्यक समीत साजी का, कि अगर हमने बूत को केंद्रित कर दिया, और हमारा कार्यकर्दा बूत पे सजग हो गया, तो हम कोई भी चुनोती को स्विकार कर सकते हैं, चुनाव का परिणाम अच्छा सकता है, आप इसमें माहीर है काफी, माहीर याने कुल मिला करके हम संगठन के लोग हैं, आदे नरेंदर भाई भी संगठन से निकले, अमीद भाई भी कल जैसे उन्होंने फारम बरते समय कहा अपनी बात, कि मैं इसी विदानसभा शित्र में दीवार पे वाल पेंटिक और चिपकाते चिपकाते आज दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी का अध्यक्स पना हूं, तो यह हमारी प्रारम से ही है, कि पार्टी को में मजबूत बनाना है, हम कैसे विचित्र माहोल में से खड़े हुए, यानि जिस पार्टी ने 68 वर्स तक एक छत्र राज किया, उस पार की जाए, तो 26 सीट का टार्गेट रखा हुआ है, कॉंग्रेस बोल रहे हैं कि साथ से आठ सीट हम ले जाएंगे, तो आपकी 26 सीट तो पहले तो कम से कम कॉंग्रेस अपने आपको साथ से आठ पर सिमित कर रही है, इसलिए उनको पता है कि वो कहां खड़े है, दूसरा मेरा प्रशन है कि हम 26 का टार्गेट तो पिछली बार भी हमने दिया था, और जब कोई आप लोग मानने को तयार नहीं थे, 26 हमने पिछली बार भी पूरा कर दिया था, अब मेरा जो टार्गेट है, मेरा टार्गेट है कि परतेक सीट पर हमारी लीड कैसे बड़े, और इसलिए 26 पिछली बार की बात अलग थी, तब मोदी जी का करिश्मा नेत्रूत हो था, यूपी एक की सरकार के सामने ब्रश्टाचार का मुद्दा था और आपकी सरकार के सामने लोग प्रशन करने वाले नहीं थे, ठीक प्रशन किया, देखिए, पिछली बार हम खाली मोदी जी, AJCM और खाली गुजराज मोडल लेकर के केते हैं, इस बार मोदी जी, AJCM नहीं, AJPM नहीं, मोदी जी हिंदुस्तानी नहीं, पूरी दुनिया का एक विरार सरूप बन चुके हैं, और मोदी जी ने पूरे राजनिती को इन पांच सालों में विकास की और टंड किया है, आज आम विक्ति को सतर सालों बाद ये महसूस हुआ है, कि देश में कोई पहले मेरे घर का, मेरे मौले का, मेरा पडोसी, मेरा हित्चिन तक, ऐशा विक्ति सरकार में आया है, और इसलिए, मोदी जी के साथ उनका विराट विक्तित्व, पूरी दुनिया में उनकी धाक, दुनिया मा साल के गड़े मोदी जी पांच साल में भरे, कर मोदी जी ने मैं हूँ चोकीदार में बाद को सफष्ट भी किया है, निस्षी दूरूप से जनता की अपेक्षा पेम खरे उत्रे हैं, हमने चाहे कुछ भी समस्या रही हो, लेकिन पचास करोड से जाधा परिवारों को हमने स सिधा सिधा विकास से जोड़ा है, यह लोग बोल रहे है, बाजब बोल रहे है कि हमने काम किया है, लेकिन वो तो हमारी उदना थी, मान लिजे कि जंदन वाला मुद्दा के छोड़ के ऐसी कुछ बाते छोड़ के बाकी की योदना है, तो यूपीय सरकार की थी, उसमें शिधा जी ने का था गरीबी हटा और नाला दे करके चुनाव जीता, आज उनके इन्डरा जी के पिटा जी ने भी यही बात कही, इंडरा जी ने भी यही कही, शोणिया जी भी बोल रही है, राहुल भी आप कहे पहला हम घरिभी उटाएं गаний को top जा जी पा उटेडा ह और खुदके परिवार का गईबी जरूर मिटाई है। 22,000 वाले मास्टर्टोक आपको असर करें या नहीं करेंगा। कोई ओजना ही नहीं उनकी। 72,000 वाले विशे को तीन स्क्रिप्ट में वो तीन बार अलग अलग बोल चुके हैं। और आखिर लाएंगे का। जो गुजरात की बात कर रहा हूँ, जो गुजरात की प्रदेश कांग्रेज ये कहती है, हम 6-7 सीट जीतेंगे, तो वो कहां इंदुस्तार में सरकार में जाने वाले। इसलिए उन्हों ने शिरफ मात्रम मात्रत शिरफ और इंद्राजी वालों को याद करके साइद मेरी दादी ने जैसे धोका दिया, इस तरह में भी एक धोका दे करके जनता को वोट ले लूँ, लेकिन जनता अब सावधान हो चुकी है, जनता कता हुए। आज ये गटबंदन, आप देखिए, आदे से जादा शेत्र में कॉंग्रेस को कोई भी अन्यदल स्विकार नी कर रहा है। दूसरा जवान उसको नमस्ते करना भी स्विकार नी कर रहा है, मायावती ने कहे दिया, मैं पूरे देश में कहीं भी कॉंग्रेस को स्विकार नी करेगी। और वोटर इस समय आदेने नरेंदर मोजी जी के साथ, एंडिय के साथ और आदेने महारे विकास के साथ खड़ा है। यूपी की बात करें, यूपी में आपकी सबसे ज्यादा सीट आई थी और सरकार उससे हिसाब से बनी थी। तो इस बात यूपी में सबसे ज्यादा थी। कि विराम बात आपनू स्वागत चे अत्यारे अमारी साथ चे ओम जी माथूर, ओम जी माथूर ने पूछे के यूपी नी अंदर, आना खास के ने एंपी अने जया हिंदी हार्ट बेल चे त्यानी स्थी तिस्सू छे और के विरी ते ते ओ फरी एक वात्या सत्ता पर आप बोल रहे थी कि यूपी में हमने अच्छा प्रदेशन किया, इस बार भी आपके आसा है कि यूपी के सामने आप अच्छी तरह से खड़े रहेंगे, देखिए ये लोग पहले भी एक थे, लोक्षभा में भी एक होने कोशिस की थी, विदानसभा में भी खूब एक थे लेकिन दिजल्ट जन्ता ने दिया है, जब जन्ता मन बना देती है, और जन्ता उनको फरक रुकी है, जन्ता लगातार उनको देख रही है वर्सों से, कि ये सारी पार्टी अपने परिवार, अपनी जाती, अपना समाज उससे बाहर नहीं है, और नरेंदर मोदी जी से जादा सीट इस बार भी जीत करके जाने वाले हैं, और सभी प्रदेशों में, आप यूपी का खाली मत उदार नहीं दीजिए, लेकिन हिल्दी हार बेच में वी कॉंग्रेस की सरकार है, पिछली बार ये बाहर पाकिसार करती तब ये सुआ है, यूपी में नहीं है सीट एक भी नी जीत पावे, इसके साथ मद्यपर्देश में ये हल, मद्यपर्देश में हमारे वोट जादा है, और इसलिए निच्छी दूरूप से जनता ने मेड़िट दिया, हम सुविकार करते हैं, लेकिन भारतिय जनता पार्टी लोक्षभा, और एक ध्यान रखिए, विदान सबा का चुनाव, शित्री एस्टेट रज्य के आधार पर होता है, लोक्षभा का चुनाव, राष्ट्य आधार पर होता है, नेतुर्दू के आधार पर होता है, विचारों के आधार पर होता है, देश के परदान मंत्री बनाने के आधार पर होता है, आप क्या आपके साथ इस बात स्थिति काफी थोड़ी वीकट है क्योंकि आपके जो साथी पक्स है वो कुछ नाराज नजर आ रहे हैं आपने पर्शू का द्रश्य यहां देखा होगा जब अटल जी सरकार बनाई तब भी 24 पार्टिय थी और आखिर 24 पार्टिय जब होती देखे पार् गटबंदन धर्म निपाना जानती है वह समें भी राजी निराजी चलते थे लेकिन हमारा एक जॉइंट एजन्टा था और घुण तुम आपको दिल एक है उनकी पार्टी अलग है लेकिन हमारा टार्गेट है हम इस देश को एक विकास की और बढ़ाने वाले लोग है और इसने सब का टार्गेट होता लेकिन वीचारों की भिनता कहीं कहीं होती रहती है इसमा अनिता लेने की का जरूते यह तो चलता रहता ह इस बार नहीं है कि यह मुद्दा नहीं है यह मुद्दा आज डाने की कोशिस कर रही है और आप खुद लाइव जब जाते हो अप्वांएक लेकर जंता के बीच में और जंता जो फर्जन देती आप उसी का अनलीजिस करें ना यह इन चीजों को भूल कि मैं तो कहता हूं आप जा रहे हो इस समय पूरे देश बर में शारे चैनल अपने माइक और एंकर लेकर के जा रहे है जनता की बीच में और जन्ता उनको जबाब दे रही है और यह आना वाले चुनाप परिणाम के दिन आपके सामें आपके पटल न पर चैनल लेबर कर रहा था कैज्वल लेबर पर था कॉंग्रेश के अब परमानेंट हो गया तो कमचे कम एक तंका दो उनकी फिक्स हो गई ना इसलिए हार्दिक पटल बेरोद्गार काहसे बेरोदगा है वह तो थंका के कॉंग्रेस के पर रोल पर है और हारदिक का ढ़िस इसके से सरकार बनाने लड़ने के लिए उसको राजिव में कॉंग्रेस को कोट पे कभी बुरोसा नहीं रहा जिस कोट ने इलाब आजवे की राम जनम भूमी को और अफराइज किया कि यह जगे भगवान राम की जनम भूमी है उसी पर यह अभी ताजा ताजा महामंत्री बन प्रेंका का वर्जन था कि वो विवादित इस्तल है अगर वो विवादित इस्तल है मालो कोट में है तो क्या वाडरा जी कोट में नहीं है क्या सोनिया जी कोट में नहीं है क्या राउल गांधी कोट में नहीं है मैं प्रेंका जी से पूछना चाहता हूं कि वो उनसे मिलती ह प्रियंग कोई चैनल नहीं नहीं चीज है कि पीछे एक महा सचीव का लेवल जोड़ का यह और पीछी मारी खूग हूँ मैं तो वहां था यहां रहेंगे और किसी अन्य देश में जाके बसेंगे यह पता नी क्योंकि नियाले अपने प्रोसेस चला रहा है यानि का उसको जेल में डालेंगे यह देश लोगत दोस्के चल रहा है तो बावीशिय में जाने की संभावना है वह आप चिंदा करिए उसकी हमको क्या ले न करला के लिए ऊद्धान को मानने वाली नहों करेंगे यह लेकिन आज की तारिक में वह मां बेटे दौनों PARP तिनों जमालत पर छू्टे हुए हैं। अब्हार्मन्धिर वाला मुद्दे में आप नयायले का पुरा विश्वास करेंगे। तो जनता का Peasaran ॏह Condren रख मैं की जन्ब भूमी हिंदुस्तान के पर्तेख नागरिक आश्था का पहुषण का करता है। कि वहुशंद राम की जनभ भूमी पर भव या मंदिर बने और इसलिए हम चारते मंदिर लेकिन हम हिंदुस्तान के लोकतंत्र में ने हिंदुस्तान के सभीधान में पूर आस्ता रखते हैं इसलिए सभीधान की मरियादा में रहते हुए जो भी निर्णे होगा उस निर्णे को हम स्विकार करेंगे समाज जीवन के परते गंग मैं आपको पुछना चाहता हूँ कि दुनिया का कोई ऐसा देश है क्या कि जहां उनके बिल्कुल आस्ता के केंद्र पे किसी ने कुछ और कर दिया हो अभी कल परसुए आपके सारे चैनल दिखा रहे थे कि चाइना में एक बहूल मुस्लिम बहूल प्रान थे जिसमें नमाज में परतिमन लगा दिया मजजीदे तोड़ दी गई लेकिन ये हिंदुस्तान ने जिसको आमने सत्तर वर्साओं में धरमसाला बना दिया जो कोई आज अच्छा है कि देश में ऐसा दबंग भारत में और शुरुत का मुद्दा नहीं है यह तो यह उठाते हैं ना इनको चुनाव आते ही एक विशे मिला अब कहांगे इसलिए उनको बिहार से पहले दिली लोग लिविदान सभा से पहले एक विशे उठाने को मिला और वो ठीक कि उन्होंने उठाया दुनिया समझे आई अब समझ मांगे आते हैं तब सांप्राइक मुदा खड़ा रहता है और बाजबाही या बाजरी कॉंग्रेस ही खड़ा करते हैं ना वो विचारों की लड़ा ही लड़े वो सिधान्तों की लड़े लड़े वो अपने महनिस पेश कि उन्हों उठावं माविर्या छे ए मुद्दा मात्रन मात्र चुट्णी लक्षी छे मात्र वातो छे अपकात्मा बिजी वात छे जारे बाजब जेचे अट यार मजबूत छे अने कॉंग्रेस चुट्णी हारी रीज़ी चे त्याने वदारान मुदना उठ्णी लड़ा लग एक नानकोल विराम, विराम माद फरी एक वार मड़ी। विराम बाद आपनू स्वागत छे, अत्यार हमारे साथे ओम जी माथूर छे, माथूर साइब ने पूछे के वाप्राकार नू गुजरात नू इनू विवराचना छे, खास करीने आपके अभी ये अमिज जी है, वो लोकसबब बे नामाकन किया है, राजीसबब के सब्य है, लोकसबब में आना क्यों चाहते हैं? करें पंच देखें अमीज जी अपना निए कोई हमारा जी कि पार्टी में इंडियुजल कोई निए हुथा हमारी पार्टी का पार्लमेंट बोड़ निडीक करता है कि किसको कहा एई जो और była तक उत्तरफ प्रदेश देख रहा हुआ था पार्लामेंट बोर्ड ने नेता ने निर्णे लिया गुजराच जो गुजराच हो सकता है कि यह चुनापुरा होते हैं और कहीं जाओ तो यह पार्टी का निर्णे है कि उनको लोक्षभा में जाना ची और लोक्षभा का चुनाव लड़कर क्या आना ची ताकि यह कोई नहीं क्योंच जिए टोड़ के पिछल Gibson लड़ते रहे पांच विदान समा से चुनाफ़ भारी जंग भौ मंस जीते ऐ अब loved अब कौन क्या होगा यह थोड़ा हमारे पे छोड़ दीजिए खास तोर पे अमिजी को लड़वाना यानिक उसका मतलब यह होता है कि गुजरात में जो सीटो है यानिके 26 का टार्गेट हो पूरा नहीं हो सकता है इसलिए आपने अमिजी को लड़े हैं और यह पार्टी का नि पेले के चुका हूं कि 26 की 26 वी जीतने वाले मोदी जी बात चल रही है सूरत में आएंगे वापिस दिखे आप अपनी जब से कही बाते चलाते रहो मोदी जी कहां नी चल लगी अब तक पूरी भी चल लगी थी उससे पहले बंगाल में भी चल लगी थी फिर कोई करा चाहता है कि वो हमारे यांसे चुनाव लड़े कई ने कहीं से आप से फीडबेक मिलते होंगे आप इंजार करिए मोदी जी कहां से लड़े इस समय वह वाराणशी से उमिद्वार है राहुल जी दो सीट पर लड़ रहे है मोदी जी को लड़ना चाहिए समानते हैं नि कोई ज अकेला व्यक्तिनी करता ये परिवार की पार्टी नहीं है ये जाती की पार्टी नहीं है ये हमारे कोई कलपना कर सकता था कि कली में वाल प्रेंटिंग करने वाला दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी का अध्यक्स बनेगा मैं तो बहुत छोटे से गाहों का रहने वाला वो तो उनको पता होगा, आप उनसे पूचिए, लेकिन दो क्यों, अगर वो चार पे लड़ना चाहिए, चार पे लड़े, लेकिन ये थे है, कि वो ऐसी सीट चुनिये, जिनको लगता है, कि मैं सहसंता से रिशीत के आजाओंगा, कम से कम हाउस में बैटने लाइक, राहूल क मैं हर छोटी बड़े विश्वे को चैलेंज और चुनोती मान के, आप कलपना कर सकते हो, कि मैंने यहां आगने के बाद, साथ हजार किलो मिटर से ज्यादा बाई रोट सपर किया, गुजरात में को ऐसी हवस्तनी के करें, लेकिन हम हर चीज को बहुत बारिकी से देखते हु हुई है, आपने उमेद वाजार नहीं है, हम हमारी जब भी होगी, कल भी मुझे कह रहे थे, कल दो पर में डिकले हो गई, कल मैं जब मुझे बाईट दे रहे थे, कि साब आपके चीटे नहीं डिकले, आप उन्से पूछे ना, कि जो तेरा डिकलेर किया है, उसमें भी भार हम सुद्ध रूप से हमारे पार्टी का कुशल संगटन, हमारा कुशल नेतर्त्व और हमारे कियेगे विकास के होदार पर हम मैदान में जा रहे है, ओम जी माथून नू के वह हुँ छे, कि खासकरी ने जे प्रकार नो 26 तितनो टार्गेट छे, टार्गेट पूरो करी शू अटलो फ's différent, हम रहूल गांधी नीस साते, पने वो के वूँ छे, कि राखूल गांधी छे, अमेटी दछे डरी जूक्या छे, अनरहे ए ट्ला मार्टे हो साउत मा गया छे अचे आतलू आती काले मलेशो एक नवा व्यक्तित्व साथे, एक नवा व्यक्ति साथे